नमस्कार दोस्तों, क्या भैया आपके जोड़ों में ग्रीस कम हो गई है? अगर आपके जोड़ों में ग्रीस कम हो गई है तो आपके जोड़ों में दर्द होना, सूजन होना, चलने उठने बैठने में बहुत ज्यादा दिक्कत होना, जोड़ों से कटकट की आवाज आना, ये समस्याएं आपके उत्पन्न होती हैं। जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर बोलते हैं कि भाई आपके जोड़ों में जो है ग्रीस कम हो गई है। तो इस वीडियो में जो है घुटनों में ग्रीस बढ़ाने के कुछ उपाय के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है, आपके काम का होने वाला है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहें। सबसे पहले बात करेंगे कि भाई ये जो ghutno ki greece है ये आखिरकार है क्या और इस ग्रीस का काम क्या है, इसको आप ध्यान से सुनें। बात करें दोस्तों कि भाई ये जो ghutno ki greece है इसको मेडिकल टर्म में दोस्तों साइनोवियल फ्लूइड बोला जाता है। ये जो साइनोवियल फ्लूइड है ये आपके घुटनों के बीच होता है, इमेज में दिख रहा होगा। अब इस जो है साइनोवियल फ्लूइड का काम क्या होता है, ये जो साइनोवियल फ्लूइड है दोस्तों ये जो है व्हाइट कलर का होता है। साथ ही साथ दोस्तों जैसा एग के अंदर निकलता है, अंडे के अंदर निकलता है, वैसा ही लिक्विड कुछ आपके ज्वाइंट में भरा होता है। अब ये साइनोवियल फ्लूइड करता क्या है, आपके जोड़ों को लुब्रिकेट करने का काम करता है, आपके वहां के जो है घर्षण को कम करता है। अगर हम बात करें भाई ये हमारी हथेली है, इस हथेली पे ऐसे आप रगड़िए, अगर आप इस पे कोई चिकनी चीज लगा लीजिए और तब रगड़िए तो किसमें फिसलन ज्यादा होगी? भाई चिकनी चीज लगाएंगे तो उसमें फिसलन ज्यादा होगी। ऐसे आप इसको समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये जो ghutno ki greece है ये बेसिकली आपके जोड़ों को चिकनाहट प्रदान करती है, जिससे क्या होता है आपके, आपका जो जोड़ है उसमें जो है लुब्रिकेशन हो पाता है और आपकी जो समस्या है वो खत्म होती है। दोस्तों अक्सर लोगों में देखा गया है कि भाई उम्र बढ़ने के साथ में ये जो साइनोवियल फ्लूइड है ये आपके जोड़ों में कम पड़ता है, और जब ये साइनोवियल फ्लूइड कम पड़ना शुरू होता है तो ज्वाइंट में स्टिफनेस होना, साथ ही साथ दोस्तों उम्र बढ़ने के साथ में आपको osteoarthritis जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। दोस्तों अगर हम बात करें तो ये जो साइनोवियल फ्लूइड है इससे ही पता चलता है कि आपके ज्वाइंट में कोई बीमारी तो नहीं है। इसलिए दोस्तों इसी साइनोवियल फ्लूइड को डॉक्टर जो है आपके ज्वाइंट से निकालकर उसकी जांच करते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको समझना होगा कि डॉक्टर इसकी जांच कब करेंगे, यानी कि वो कौन से लक्षण आपके ज्वाइंट में होंगे तब डॉक्टर जो है इस साइनोवियल फ्लूइड यानी कि ग्रीस की जांच करेंगे। सबसे पहला लक्षण है दर्द। अगर आपके जोड़ में दर्द है ज्यादातर लोगों को दोस्तों जो है उनके जो घुटने के जोड़ हैं वहीं पर प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो अगर आपके घुटने में बहुत ज्यादा दर्द है या फिर वहां पर सूजन है, इन्फ्लामेशन है, साथ ही वहां पे रेडनेस है, या फिर दोस्तों थोड़ा सा भी वहां पे आप टच करते हैं तो आपको गर्माहट महसूस होती है, वार्म महसूस होता है, तब डॉक्टर जो है इस साइनोवियल फ्लूइड की जांच करते हैं, यानी कि ग्रीस की जांच करते हैं। अब आपको बताते हैं इस ग्रीस की जांच कैसे करते हैं और जांच से कैसे पता लगता है कि आपको क्या बीमारी है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले डॉक्टर आपके जोड़ में एक इंजेक्शन लगाते हैं जिसको आप शून्य का इंजेक्शन बोल सकते हैं। इसको लोकल एनेस्थेटिक मेडिसिन बोला जाता है। ये इंजेक्शन लगाते ही आपका दर्द वहां का खत्म हो जाता है। उसके बाद में दोस्तों क्या करते हैं डॉक्टर, वहां पे जो है एक निडल इंसर्ट करते हैं आपके ज्वाइंट में और उससे उसके अंदर का यानी कि जोड़ की जो ग्रीस है वो थोड़ी सी बाहर निकाल लेते हैं। अब इस ग्रीस की जांच करते हैं। तो दोस्तों इस जो है फ्लूइड को सबसे पहले डॉक्टर देखते हैं, उसका देखते हैं कि भाई उसका कलर कैसा है, उसकी थिकनेस कैसी है, विस्कोसिटी कैसी है। अगर दोस्तों इसमें कोई दिक्कत पाई डॉक्टर ने तो आपके हो सकता है कि जोड़ में इन्फ्लामेशन हो। उसके बाद में दोस्तों फर्दर चेकअप करते हैं इसका डॉक्टर। अगर आपके ज्वाइंट में, जोड़ में क्रिस्टल जो है पाए गए तो उससे पता चलता है कि भाई आपके जो है गाउट की समस्या है। साथ ही साथ दोस्तों हो सकता है कि भाई आपके वहां पे बैक्टीरिया से संक्रमण हो गया हो। तो ऐसे कुछ डॉक्टर इसकी जांच करते हैं, ग्रीस की जांच करते हैं। दोस्तों अब आपको वो तरीके बताते हैं जिन तरीकों के माध्यम से आप अपने घुटने की जो ग्रीस है, साइनोवियल फ्लूइड है, उसको घर पर रहकर ही बढ़ा सकते हैं। सबसे पहला है दोस्तों वाटर, यानी कि पानी। पानी भाई तो हमारे पूरे शरीर में ही है, लेकिन पानी का बहुत बड़ा रोल है आपके जॉइंट्स के लिए। तो दोस्तों आपको अगर जो है ग्रीस कम है आपके जॉइंट में तो आपको ज्यादा से ज्यादा पानी पीना है। अब कितनी मात्रा पानी की पीना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। जो पुरुष हैं वो दिन में लगभग चार लीटर पानी का सेवन करें, जो स्त्री हैं वो दिन में लगभग तीन लीटर पानी का सेवन करें। दोस्तों अगला जो उपाय है वो है अखरोट। आपको अगर आपके जो है जोड़ों में ग्रीस कम हो गया है तो आपको अखरोट का सेवन जरूर करना चाहिए। अखरोट आपको जो है रोज दो, कम से कम दो अखरोट खाने चाहिए। दोस्तों ऐसा इसलिए क्योंकि अखरोट में protein, fat, carbohydrate, vitamin E, vitamin B six, calcium और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं।
इसके अलावा दोस्तों अखरोट में एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी पाया जाता है। दोस्तों यह एक प्रकार का फैट होता है, फैटी एसिड, जो कि क्या करता है, आपके घुटने में जोड़ में अगर सूजन है तो उसको कम करने का काम करता है। तो अखरोट का सेवन आपको जरूर करना है। दोस्तों अगला जो उपाय है वो है हर सिंगार के पत्ते। हर सिंगार के पत्तों को दोस्तों पारिजात और नाइट जैस्मिन भी बोला जाता है। अगर दोस्तों हम बात करें तो इसमें ऐसी, ऐसे गुण होते हैं जिससे आपके जो है घुटनों में ग्रीस को बढ़ाने में मदद मिलेगी। अब ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों इसमें टैनिक एसिड, मेथिल सैलिसिलेट और ग्लूकोसाइड होता है, जो कि क्या करेगा, आपके घुटनों में ग्रीस बढ़ाने का काम करेगा। इसके लिए आपको तीन से चार पत्ते जो है हर सिंगार के ले लेने हैं। उसके बाद में उसको जो है क्या करना है, उसका पेस्ट बना लेना है। अब इस पेस्ट को पानी में मिक्स करना है। एक बड़ा ग्लास पानी ले लीजिए, उसमें मिक्स कर ले, कर लीजिए और इसे धीमी आंच पे पकाइए। इसको तब तक पकाइए जब तक पानी आधे का आधा ना रह जाए। उसके बाद ये काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। इस काढ़े को सुबह खाली पेट आपको रोज सेवन करना है, ठीक है। इससे आपके घुटनों में ग्रीस जो है बढ़ेगी और आपको आराम मिलेगा। दोस्तों अगला जो उपाय है वो है नारियल पानी। नारियल पानी के बहुत सारे फायदे हैं। ये आपके घुटने में ग्रीस बढ़ाने का काम करता है। अब ऐसा क्यों? तो दोस्तों अगर हम बात करें नारियल पानी की तो इसमें विटामिन और मिनरल के अलावा मैग्नीज और बहुत सारे तत्वों से भरपूर होता है ये नारियल पानी। बात करें इसका सेवन कैसे करना है, तो दोस्तों इसका सेवन खाली पेट करना है। जब आप इसका सेवन खाली पेट करेंगे तो क्या होगा, आपके घुटनों में लचीलापन आएगा, जिससे कि भाई आपके वहां पे जो प्रॉब्लम है, घुटनों में दिक्कत है, उसमें आपको आराम मिलेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, घुटनों में ग्रीस कैसे बढ़ाएं। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।